Everyone, आज के इस video में हम question number six exercise six point four class tenth mathematics जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है उसे हम सॉल्व करेंगे। क्वेश्चन क्या बोल रहा है, prove that the ratio of the areas of two similar triangle is equal to the square of the ratio of their corresponding medians. तो इसी टाइप का क्वेश्चन आपने सिक्स पॉइंट थ्री और सिक्स पॉइंट फोर में अभी पहले भी किए हैं आपने, स्पेशली सिक्स पॉइंट थ्री में करके आए हो, तो उसी पर आधारित क्वेश्चन अब हम करने जा रहे हैं। तो देखो बच्चों, सबसे पहले हम फिगर बना लेते हैं। हमें क्या ऑलरेडी बोला गया है, टू सिमिलर Triangles, उसकी एरिया की हमें बात करनी है ना। तो पहले तो दो सिमिलर Triangles हम बना लेते हैं। एक Triangles मैंने यहाँ बनाया, ठीक है, और दूसरे ट्रायंगल मैंने इधर बना दी, ठीक है। तो इस ट्रायंगल का नाम भी दे दो आप, ठीक है। इस ट्रायंगल का नाम मैं दे देता हूँ, यह है ए बी सी, ये सिमिलर है ट्रायंगल इसके पी क्यू आर, ठीक है। इनकी मीडियंस भी बनानी है, तो ये इसका मीडियन ये वाला हो गया, इसका नाम मैं देता हूँ ए बी सी डी, और इस वाला ये जो मीडियन हो गया ये हो गया आपका एस, ठीक है, ये आपका मीडियन एस हो गया। हमें क्या प्रूफ करना है, टू बी प्रूव्ड, हमें क्या प्रूफ करना है कि जो एरिया है A B C upon area कौन सा है बच्चों, पी क्यू आर, किसके इक्वल प्रूफ करना है। जो हमें क्या बोला गया है, और इसके जो मीडियन है करस्पॉन्डिंग मीडियंस, इधर क्या है हमारा ए डी और इधर क्या है हमारा पी एस, इसके स्क्वायर के इक्वल है। ये चीज़ हमें प्रूव करनी है, ठीक है ना, ये चीज़ हमें प्रूव करनी है। आप कहोगे ये कुछ मिलता जुलता दिख रहा है, क्योंकि देखो हमारे पास ऑलरेडी क्या चीज़ मौजूद मौजूद है, हम जानते क्या हैं। हमें ऑलरेडी बोल रखा है कि सिंस हमारे पास जो ए, हमारे पास जो ट्रायंगल है, triangle A B C similar है ट्रायंगल पी क्यू आर के, और हम जानते हैं by theorem, by six point six theorem आप क्या जानते हो, जब दो ट्रायंगल आपस में सिमिलर होते हैं तो उनके एरिया का जो रेशियो होता है A B C upon area P Q R, वो किसके इक्वल होता है, उनके करस्पॉन्डिंग लेंथ, करस्पॉन्डिंग लेंथ मतलब A B upon P Q के स्क्वायर के, या फिर आप इधर से ले लो B C upon Q R, या फिर इधर से हो जाएगा A C upon P R, इसके स्क्वायर के इक्वल होता है, है कि नहीं। ऐसा क्वेश्चन अभी आप ऑलरेडी कर चुके हो। ये चीज़ हमारे पास स्टैंडर्ड रिजल्ट है, है ना, इसे इक्वेशन नंबर ए मान लेते हैं। अब किसी भी तरीके से तुम अगर इनके जगह पर ये चीज़ लेके आते हो A D upon P S, तो बात बन जाएगी, ठीक है। और ऑल्सो ऑल्सो क्या होगा, क्योंकि ये तो ट्रायंगल आपके ऑलरेडी सिमिलर दे रखे हैं, ये जो ट्रायंगल है इसके क्या दे रखा है बच्चों, सिमिलर दे रखा है। जब दो ट्रायंगल आपस में सिमिलर होते हैं तो उनके कॉरस्पॉन्डिंग लेंथ के रेशियो आपस में इक्वल होते हैं। तो हमारे पास क्या है बच्चों, ए बी अपॉन यहाँ से आ जाएगा पी क्यू, और फिर क्या है बच्चा बी सी अपॉन में क्या आ जाएगा क्यू आर, एंड इधर से क्या होगा ए सी, और इधर से क्या आ जाएगा पी आर। ठीक है, ये आपस में इक्वल है, ये चीज़ तो हमारे पास ऑलरेडी है because of this. ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है यहाँ तक। अब मेन चीज़ क्या है और भी हमारे पास क्या है, एंड क्योंकि ये जो बी वाला है, बी एंगल एंगल क्यू के इक्वल है, एंगल बी जो है एंगल क्यू के इक्वल है। ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। ओके, सिंस सिंस जो ए डी है, A D and P S are medians है कि नहीं, ये हमारे मीडियंस हैं। तो मीडियन क्या करता है, ये जो लेंथ होती है ए डी, ये इस वाले लेंथ को दो टुकड़ों में बांट देता है, B D equals to D C हो जाएगा और यहाँ से Q S equals to S R हो जाएगा, है कि नहीं। Which means हम बी डी को कैसे लिख सकते हैं, बी सी का हाफ, और क्यू एस को हम कैसे लिख सकते हैं, क्यू आर का हाफ। ठीक है, तो जो बी डी होगा उसे मैं लिख सकता हूँ बी सी का हाफ, एंड जो क्यू एस है उसे मैं लिख सकता हूँ क्यू आर का हाफ। ठीक है, लिख सकता हूँ ना। अब इस चीज़ का यूज़ करते हुए देखो, यहाँ पर मैं अपॉन में टू लिख दे रहा हूँ, यहाँ पर भी मैं अपॉन में टू कर दे रहा हूँ, कुछ फ़र्क पड़ेगा नहीं पड़ेगा, क्योंकि सेम चीज़ हम ऊपर नीचे कर रहे हैं। इसकी जगह पे क्या आ जाएगा बी डी, और इसकी जगह पे क्या आ जाएगा क्यू एस। ठीक है, तो क्या हो जाएगा A B upon P Q किसके इक्वल हो जाएगा, B D upon Q S. Starting के दो ही मैं लूँगा, इसका बड़ा रीज़न है क्योंकि अगर आपने सिक्स पॉइंट थ्री में ऐसा क्वेश्चन पढ़ रखा होगा, I am sure पढ़ा होगा, ये चीज़ आ गई है ना। अब देखो नेक्स्ट पार्ट में इतना समझ में आ गया बच्चों, बहुत जानदार क्वेश्चन है, इतना आ गया होगा ना। अब आगे बढ़ो, अब देखो इतना अगर आ गया है ना, हमारी मेन दिक्कत कहाँ है, हमें बस ये और ये आ जाए, बात बन जाए, बात बन जाए ना। सो, उसके लिए मुझे क्या करना होगा, इस वाले ट्रायंगल को इस वाले ट्रायंगल को सिमिलर दिखाना होगा, उसी के बेस पे मैं इस इस रेशियो को आपस में इक्वल ले पाऊंगा, है ना। तो यहाँ पे लिखूंगा triangle A B D and दूसरा वाला ट्रायंगल ले रहा हूँ P Q R P Q S. ठीक है, हमारे पास angle B equals to angle Q है, इसे आप इक्वेशन मान सकते हो, आ, इसे आप इक्वेशन नंबर वन मानो, इसे इक्वेशन नंबर टू मानो। ठीक है, ये हम ऑलरेडी प्रूफ कर चुके हैं फ्रॉम फर्स्ट। और A B upon P Q is equals to B D upon Q S है।
है ना। इसे हम फ्रॉम सेकंड ऐसे लिख दो सिंपल। ये हमने क्यों किया, अगर कौन सा क्राइटेरिया लगा रहे हैं, एस ए एस, ये वाला साइड का रेशियो हमें ऑलरेडी गिवन था और इसके साथ ये वाला एंगल है ये इक्वल दिखा, तो इसके साथ अटैच ये वाली साइड है, बी डी इक्वल्स टू क्या दिखा दिया, क्यू एस। तो कौन सी क्राइटेरिया लग जाएगी, क्राइटेरिया कौन सी लग जाएगी, by S A S criteria triangle A B D similar हो जाएगा ट्राइंगल पी क्यू एस के, ठीक है। और जब दो ट्राइंगल आपस में सिमिलर होते हैं तो A B upon P Q की इक्वल क्या हो जाएगा, B D upon Q S, और उसके इक्वल हो जाएगा A D upon A D upon P S, ठीक है। So A B upon P Q की जगह तुम क्या रख सकते हो, यहाँ पर A B upon P Q की जगह तुम क्या रख सकते हो, A D upon P S. तो नेक्स्ट लाइन में क्या लिखोगे आप, ये सब मिटाने के बाद from A, from equation A लिख दोगे नेक्स्ट लाइन में, from A since A A B upon P Q is equals to A D upon P S, इस वैल्यू को उठा के यहाँ पे रख दोगे तो आपको यहाँ मिल जाएगा area A B C upon area P Q R किसके आ जाएगा, A D upon P S का होल स्क्वायर, और यही आपको प्रूव करना था, हेंस प्रूव्ड। इतना आसान क्वेश्चन था, आराम से बन गया, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। रिक्वेस्ट है आपसे कि प्लीज़ एक बार वीडियो को दोबारा देखें और प्रैक्टिस करोगे, समझते हुए देखोगे तो आराम से आ जाएगा, रटने जाओगे तो बिल्कुल नहीं आएगा।